नमस्कार दोस्तो एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है आज हम बात करेंगे कि साप काटना से बचें दोस्तो प्राय गाउं या बाग बगीचे में साप काटने के दर गटना अधिक हुआ कर दिया यह लोगों की आम धारना है कि साप ने काट लिया तो विश का प्रहाओ होना भी निश्रत है पदल याद रखिय कि साप uży हिसले नहीं होते इसके विपरीद कुछ साप भीसली भी होते हैं इस बात का पता लगाया प्राय कठिन हो जाता है कि जिस साप काटने काटने पर उसे वसेले समझकर ही उपचार करना चाहिए ताकि विस फैलने की असंखा दूर हो जाए उमीद दोस्तों आपको दी गई जानकारी पसंद आई हो कि यदि आप हमारी यह वीडियो यूटूब पर देखने तो चैनल के सब्सक्राइब करें और यदि आप हम आइकन धन्यवाद